नमस्ते, मैं राम सिंग राणावत चित्तोडगर्ड राजस्तान से हूँ, माराना परताव की नगरी चित्तोडगर्ड में आपका हार्दिक स्वागत अभीनंदन मेरा क्यूशन, जब आप मिशन शक्ती की गोशना कर रहे थे, तो हम इस तक्निकी के बारे में नहीं जानते थे बात में हमें पता चला, ये बहुत बड़ी उपलग दी थी, कॉंग्रेस सरकार इसकी आलोचना कर रही है, कह रही है कि इसे शक्ती तो हमारे पास पहले ही थी, और इसको इतना नहीं बताना चाहिए था, थैंक्यू मैं जितना आपका सवाल समझ पाया, मूल आपका गुसा कॉंग्रेस के प्रती है, देखिए बात सही है कि ये मिशन शक्ती, अभी भी हमारे देश के, और ये तो चुनाओ की गर्मी में बहुत सी अच्छी चीजे, चुनाओ के चश्मों से ही देखी जाती है, तब जगड़ हो जाती है, इससे चुनाओ का कोई लेना देना दे है, हमारे देश के बैग्यानिकों ने वो सिद्धी हासल की है, हर हिंदुस्तानी इसके लिए गर्मा करेगा, दुनिया में हमारे पहले ये काम तीन देशों ने किया है, हम चौथे नंबर पे हैं, अमेरिका, रश्या और अब इसकी बारी की देखिए, इसकी बारी की देखिए, हिंदुस्तान से एक मिसाइल निकलती है, तीन मिनिट में जाकर के अंतरिश में, करीब तीन सो किलोमेटर दुरी पर एक जीवित सेटलाइट है, जो खुद भी ब्रह्मन कर रहा है, उसको जाकर के मार गिराता है, अब इसकी बारी की देखिए, जो सेटलाइट था, वो करीब डेड़ मिटर बाई डेड़ मिटर का था, और डेड़ मिटर बाई डेड़ मिटर का इतना छोटा सा सेटलाइट, उसकी स्पीड थी एक सेकंड की 10 किलोमेटर की एक सेकंड की 10 किलोमेटर से जा रहा था यानि जैसे कि पंखी उड़ रहा है मारना है तो उसकी स्पीड भी तो 10 किलोमेटर नहीं होती है है यहांसे हमारा जो सेटेलाइड गया मिशाई गई उस अब की स्पीड भी उसी के बराबर एक सेकंड की 10 किलोबिटर की वहां पहुंचने के बार कि वो यहांसे सेटेलाइड आ रहा था है यह यहां से जा रही थे और यह सारी प्रक्रियों नहां से उसका निकलना और वहां सेट्रलाइट से को खतम करना यह सारी क्रिया तीन मिनिट में होगी और आप हरान होगे जानकर के जो डेड़ मिटर बाइड़ मिटर का जो सेंटर पॉइंट था इस से मुश्किल से दो-तिन सेंटिमिटर साइड में यह बीच में बिलकुल बिलकुल बीच में जाकर के इसने बार किया और उस सेट्रिलाइट को उसने तोड़ दिया खतम कर दिया यह क्या है ताकत आज जो भी अब जैसे मैं यह टेक्नलोजी से सबसे बात कर रहा हूं उसमें स्पेस सब्सक्राइब अगर मैं टीवी देखते हैं सेटलाइब का मुबाईल फोन से बात करते हैं सेटलाइब करो अब बविश में दुनिया में वह ताकत जरूरी बन गई है कि कोई अगर मालीज अपनी ताकत से हमारा एक महत्वपुन सैटलाइट गिरा दे तो हमारा तो देश ठफ हो जाएगा हमारे विमान नहीं उड़ेंगे हमारे ट्रेंड नहीं चलेगे हमारा मुबाइल नहीं चलेगा सब बंद हो सकता है इतनी ताकत है अम मुझे बताइए क्या हिंदुस्तान ने इस चीज के करना था है कि है अमने किया दूसरी बात है एक बुद्धिमान नेता कहते हैं कि यह तो बहुत बड़ी सि 그ilट है कि हमारे पास थी लेकिन हमने सिद्द रहें था आपके गले उतरता है बात गले उतरता है दूसरी बावाइछाल आरा जब अमेरिका ने डंके की चोट पर किय चीन ने डंके की चोट पर किया रश्या ने डंके की चोट पर किया तो हमने गुप चुप गुप चुप करने क्या जरूत है अच्छा इनको साबू का उप्योग करना चाहिए बुद्धिमान वेक्टि को साबू का उप्योग करना चाहिए आज विश्व में अंतरीक्ष में आप कुछ भी करें दुनिया इसको रेकॉर्ड कर सकती है दुनिया उसको आसानी से देख सकती है उसके लिए कोई स्पाय गिरी करने जरूती हो नेच्रल प्रक्रिया है क्या यह छुपा रहने वाला था क्या अच्छा आप टेस्ट करो और कहते रों मेरे में ताकत है तो पता कैसे चलेगा अगर यही सच है तो हमने पोखरण एक पोखरण दो क्यों किया करने के तुरंद बाद दुनिया को क्यों बताया दुनिया को आपकी शक्ति का परिचे होना भी उतना ही जरूरी है लेकिन इसके साथ हमने यह भी कहा कि हमने यह किसी दुश्मन देश के लिए बनाया नहीं है यह हमने हमारी रक्षा के लिए टेक्लोलोजी को विक्षित किया है और हम आगे भी करेंगे और इसलिए यह शक्ति मिशन भारत के लिए बहुत बढ़ी गवरोपुर्ण गटना है लेकिन चू की मोधी प्रदान मंत्री है इसके कालखंड में हो रहा है तो कुछ लोगों की नीद उड़ जाती है क्या करे भैई इसका क्या उपाए